अब कह रहा है coordinates of point R बताओ, जब C origin है, C origin है, C origin है, मतलब C value 0 को 0 है, तो यार वैसे तो हम ऐसे लेते हैं, है ना, XY, तो right side में X positive होता है, left और उपर positive होता है, लेकिन क्योंकि C origin है और वैसे तो मैं negative negative लेता, मतलब मैं इसको भी negative लेता, और इसको भी negative लेता, पर option में negative negative लेता है, तो मतलब option में positive ही माने है, यानि ये positive माने है, और ये भी positive ही माने है, चीक है, पहली बात तो ये, ये important था, क्योंकि options में ऐसे given है, तो इसलिए ऐसे मानेंगे, दूसरा, c मेरा ये है, तो ये होगा one, नीचे माग करता हूँ, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, fifteen है, चलो, इसके बाद ये होगा, one, two, three, four, five, six, seven, चीक है, अब जो मेरा पी कोर्ड़नेट है, पी, ओके, इसका पी का एक्स कोर्ड़नेट है 12, और य कोर्ड़नेट है 2, तो ये होगा 12,2, चीक है, तो पी होगा 12,2, आर की बात करें, तो आर का है 3, और यहां से है उपर से 10, तो आर है, x की वैलियो 10 और y की वैलियो 3, x हमेच से होरिजॉन्टल होता है, होरिजॉन्टल मतर्यस से लिठा होगा, चेक है, वर्टिकल मतर्ब सीधा ख़ड़ा होगा, तो ये एकस है, ये ये यe यह, यहाँ पर हमारा नीचे की तरफ यहाँ पर x है और यह नीचे की दरफ y है च्छाँ पीक r हो गया q की बात करें तो q है मेरा 13 पर यहाँ से जाओं मैं अगर तो यह 6 पर है ठीक है 13 6 12 2 10 3 तो अप्शन सी करेक्ट है चीक है